श्री शिवाय नमस्तुभ्यं दोस्तों, हर हर महादेव। हमारे चैनल श्री शिवाय में आपका स्वागत है। आज का ये video बहुत ही खास होने वाला है। देखिए, आजकल हर घर में बीमारियां बहुत हो गई है। किसी को ब्लड प्रेशर की बीमारी है तो किसी को शुगर की बीमारी है, किसी को अन्य बीमारियां है। तो इन बीमारियों को दूर करने के लिए आज के इस video में हम दो महा उपाय आपको बताएंगे। ये महा उपाय आपके शरीर की बीमारियों को दूर करेंगे। यदि आपको ब्लड प्रेशर, शुगर की बीमारी है या कोई अन्य बीमारी है वो भी दूर होगी तो बहुत आसान सा उपाय होने वाला है। इसलिए इस video को अंत तक ज़रूर देखें। दो महा उपायों को बिल्कुल ध्यान से आपको समझना है। देखिए, पहला उपाय जो है उन लोगों को करना चाहिए जो बार-बार बीमार पड़ जाते हैं, यानी थोड़े दिन ठीक रहते हैं फिर बीमार पड़ जाते हैं, किसी को सर्दी ज़ुकाम हो जाता है, उन लोगों को करना चाहिए। यदि किसी व्यक्ति का सर दर्द होने लगता है या पेट दर्द हो जाता है या जिसे बार-बार बुखार हो जाता है, उसे यह उपाय करना चाहिए। ये पहला उपाय उन लोगों को करना चाहिए। तो आइए दूसरे उपाय की बात करते हैं। अगर कोई व्यक्ति लंबे समय से घर में बीमार है, यानी कई दिनों से बीमार है, महीने हो गए हैं, ठीक ही नहीं हो रहा है, उसके लिए यह उपाय आपको करना है। देखिए, सबसे पहला उपाय बीमारियों को दूर करने के लिए, अगर आप बार-बार बीमार हो जाते हैं, यदि आपके घर में कोई भी व्यक्ति बार-बार बीमार पड़ जाता है बिना वजह से, यानी दस दस बारह दिन ठीक रहता है और वह फिर से बीमार हो जाता है, वह व्यक्ति हर थोड़े दिन में बीमार होता रहता है, तो आपको यह उपाय करना चाहिए। मात्र दो मुखी दीपक का यह उपाय है। आपको आपके घर में आटे का दो मुखी दीपक बना लेना है, यानी एक दीपक के अंदर दो मुख होने चाहिए। उस दो मुखी दीपक में आपको बाती एक ही लगानी है। एक बाती को दोनों मुख पर इस तरह से रखना है और इस दीपक के अंदर आपको तिल का तेल डालना है। आपको अन्य और कोई तेल नहीं डालना है, सिर्फ तिल का ही तेल डालना है। देखिए, उपाय जो है ये शुद्धता से करेंगे तो बिल्कुल जो मिश्रा जी ने बताया था उन्हीं के अनुसार बताने का प्रयास कर रही हूँ, तो उनके हिसाब से ही आपको यह उपाय करना है, यानी तिल का ही तेल आपको इस दीपक में डालना है। अब आपको क्या करना है, ध्यान से समझना है। जो भी बार-बार बीमार पड़ जाता है उसके ऊपर से इसको 21 बार उतारा करना है, सीधे तरफ से, यानी कि घड़ी की दिशा में आपको उतारा करना है। जो भी व्यक्ति बार-बार बीमार पड़ जाता है उसके घर वाले उसकी नज़र 21 बार उतारेंगे, मतलब 21 बार उतारा करना है। अब आपको क्या करना है, ये जो दीपक है, अगर बीमार व्यक्ति खुद सक्षम है यह करने में तो वह भी यह कर सकता है। अगर घर का कोई भी व्यक्ति यह काम कर सकता है तो उनसे भी यह करवा सकते हैं। 21 बार उतारा करने के बाद घर के बाहर आ जाना है। घर के बाहर आपको जो गेट है वहाँ पर आना है और वहाँ पर आपको नरसिंह भगवान का नाम लेकर ये दीपक आपको जला देना है।
दोनों मुख से बाती को जला देना है और नरसिंह भगवान का ग्यारह बार आपको नाम लेना है। वह व्यक्ति जो बार बार बीमार पड़ जाता है वह समस्या दूर हो जाएगी। यह बहुत ही आसान सा उपाय है। कई बार होता है कि बार बार एक ही बीमारी बार बार हो जाती है, बार बार तकलीफ़ें देने लगती है, तो उन लोगों के लिए यह उपाय ज़रूर करना चाहिए। अब देखिए दूसरा उपाय। यदि कोई व्यक्ति लंबे समय से बहुत बीमार है, बहुत परेशान है, आराम ही नहीं मिल रहा है, कितना ही उपाय कर लिए हैं, कितने ही डॉक्टर के चक्कर लगा लिए हैं, कितने ही डॉक्टर चेंज कर लिए हैं, तब भी आराम नहीं मिल रहा है, तो आपको यह सुंदर सा उपाय करना है। लंबे समय से जो व्यक्ति बीमार है वह भी ये उपाय कर सकता है या घर का कोई भी सदस्य ये उपाय कर सकता है। करना क्या है, एक तांबे के पात्र में जल लेना है। उस जल के पात्र के अंदर अगर आपको आंवला मिल जाता है तो आंवला डाल लीजिए, अगर आंवला नहीं मिलता है तो आंवले की पत्ती भी डाल सकते हैं। अगर पत्ती भी नहीं मिलती है तो आपको क्या करना है, आंवले का जो चूरन आता है बाज़ार में आसानी से मिल जाता है, वो चूरन का पाउडर भी आप जल में डाल सकते हैं। इस प्रकार से आंवले की कोई भी चीज़ आपको डालना है, जो भी व्यक्ति बीमार है उसके हाथ में रखना है और तांबे के पात्र में जिसमें जल है उसके अंदर वो उसी व्यक्ति से आंवला चूरन या आंवले की पत्ती जो भी है डलवा लीजिए और वापस बाहर निकलवा लीजिए। देखिए अब आपको क्या करना है, यदि आपने आंवला डाला है तो वो लेकर आपको भगवान शिव के मंदिर में जाना है। आपने आंवला लिया हो या आंवले की पत्ती ली हुई हो, इनको भी साथ में लेकर जाना है और साथ में तांबे के पात्र में जल लेकर आपको रात्रि में नौ बजकर पंद्रह मिनट पर भगवान शिव के शिवलिंग पर समर्पित करना है, या आंवले की पत्ती हो या आंवला जो भी लिया हो,
उसके बाद एक लोटा जल समर्पित करना है। रात्रि में नौ बजकर पंद्रह मिनट पर यह उपाय किसी भी दिन किया जा सकता है। यदि आपके घर के आसपास के मंदिर जल्दी बंद हो जाते हैं तो आपके घर के शिवलिंग पर भी यह जल अर्पित कर सकते हैं। यह जल अर्पित करने से आपके घर में जो लंबे समय से बीमार होगा उसकी हालत में सुधार आने लगेगा और वह पूर्ण रूप से स्वस्थ हो जाएगा। video अच्छा लगे तो video को लाइक, शेयर और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। हर हर महादेव।